हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? एक्चुअली ये वीडियो किसी सप्लीमेंट के ऊपर नहीं है, एक्चुअली ये सप्लीमेंट के स्टोरेज के ऊपर है। एक्चुअली हम सभी को पता है कि omega three खाना, omega three या fish oil खाना बहुत अच्छा है हमारी सेहत के लिए, हमें ज़रूर खाना चाहिए, हमें बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। बट ये कोई नहीं बताता कि उसे स्टोर कैसे करना चाहिए, उन्हें रखना कैसे चाहिए, कितने डिग्री टेम्परेचर पर रखना चाहिए। ये कुछ omega three थे मेरे पास पड़े हुए, ये मेरे बैग में पड़े थे। उसके बाद मेरा बैग मेरी कार में रहता था। तो आजकल आपको पता है कितना टेम्परेचर रहता है नॉर्थ इंडिया में, नियर अबाउट फोर्टी अबाव टेम्परेचर था जून जुलाई में, मई जून जुलाई में। तो ये रहा उनका, देखिए क्या हाल हुआ है, सारे जुड़ गए हैं, देख रहे हैं आप। और इसके ऊपर क्लियरली लिखा रहता है omega three आप कोई भी बाय कीजिए कंपनी का, उसके ऊपर क्लियरली लिखा रहता है कि इन्हें आपने पच्चीस डिग्री सेल्सियस के नीचे आपने स्टोर करके रखना है। बट कई बार क्या कर पत, क्या होता है कि हमें पता नहीं होता और हम उससे ऊपर डिग्री टेम्परेचर के ऊपर रखते हैं, या फिर हम ऐसे ही पड़े रहने देते हैं और ऐसे ही कंज्यूम करते रहते हैं। जब उसका असर ख़त्म हो जाता है या फिर हमें पेट में एसिडिटी होने लगती है, तो अब हम कहते हैं कि यार omega three सही नहीं है, मुझे सूट नहीं करता और मुझे एसिडिटी होने लगती है। ऐसा मेरे बड़े ब्रदर के साथ भी है, वो भी कहते हैं कि मुझे एसिडिटी होने लगती है। एक्चुअली उन, उन्होंने जब omega three कंज्यूम करना शुरू किया था तो उन्हें पता नहीं था कि उसे स्टोर कैसे करना है। तो ये देखिए, मैं इन्हें निकाल के दिखाता हूँ आपको। ये ये रहे हमारे omega three the gold. ये ये देखिए सभी कैसे एकदम जुड़ गए हैं, ठीक है। ये इसमें से एक कैप्सूल फट गया है जो कि मेरे हाथ में भी लग गया है निकालते हुए। देखिए बहुत अच्छी कंपनी के कैप्सूल्स हैं, ये नहीं है कि ये आप किसी नॉर्मल कंपनी के लिए हैं तो वो ख़राब हो जाएंगे जल्दी और अच्छी कंपनी के ख़राब नहीं होंगे। सभी के साथ ही सेम सीन है, कोई भी omega three है वो ख़राब होगा ही होगा। और अगर आप वो ख़राब omega three, ये जैसे कि ये है, इसमें से आप स्मार्टली कहते हैं कि यार कोई बात नहीं, मैं एक थोड़ा सा कर लेता हूँ, थोड़ा सा इसे अलग करके मैं कंज्यूम कर लेता हूँ, तब देखिए आपका क्या हाल होता है, पेट में एसिडिटी हो जाएगी, दो दिन आपका कुछ खाने का मन नहीं करेगा। एक्चुअली मैंने ऐसा किया हुआ है, मैंने इसमें से एक अलग कर लिया और एक कंज्यूम कर लिया और मेरा जो दो दिन बुरा हाल हुआ है मुझे ही पता है। तो मेरा मन किया कि वो मैं आप लोगों को भी बताऊं ताकि आप कोई गलती ना करें। तो ये बहुत ज़रूरी है आप लोगों को बताना।
कि अगर आप omega three कंज्यूम कर रहे हैं तो उन्हें प्लीज़ स्टोर भी अच्छे से कीजिए, रखिए अच्छे से, क्योंकि चीज़ों का रख रखाव भी हमें पता होना चाहिए कि किन्हें कैसे रखना है, ठीक है। तो ये देखिए, अगर आपके पास omega three हैं तो उन्हें अच्छे से पच्चीस डिग्री के नीचे रखिए, रूम टेम्परेचर पे रखिए जब विंटर्स हों। अगर गर्मियां हैं तो उन्हें फ्रिज में रखिए, not refrigerator, मतलब कि फ्रीजिंग टेम्परेचर पे नहीं रखना, रेफ्रिजरेटर में रखना है, ठीक है, तभी आपके omega three अच्छे रहेंगे। तो ये था मेरा मकसद आपको बताने का। Thank you, thank you so much. अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए। Thank you, thank you so much और हेल्दी रहिए। Thank you.